हे गाइस, तो कैसे हो यार सभी लोग। तो यहाँ पे आपको दिख ही रहा होगा टाइटल में कि सितंबर अंत में सीबीएसई प्राइवेट छात्रों का रिजल्ट, विदेशी शिक्षा में भी आएगी दिक्कत। देखिए मेन मुद्दा ये है कि जो आपकी प्रॉब्लम है वो तो अब न्यूज़ में आने लगी है। एनडीटीवी और न्यूज़ भी आपको सपोर्ट कर रहा है निधि तनेजा मैम के द्वारा। तो प्रॉब्लम यहाँ पे एक और है कि जो आपकी जो आपका आगे का प्रोसेस है एडमिशन प्रोसेस, जब आपका रिजल्ट ही सितंबर में आएगा तो एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट होने में काफ़ी लेट हो जाएगा। कई सारे बच्चे ऐसे हैं जो फॉरेन में जाके स्टडी करना चाहते हैं, उनके लिए तो ये मेन मुद्दा है। तो ये चीज़ अगर बाहर आ जाए लोगों के सामने तो ये भी आपकी एग्जामिनेशन कैंसिल कराने में आपको हेल्प करेगा। बढ़िया से अगर हम लोग देखा जाए यहाँ पे तो स्टूडेंट्स को कॉलेजों के सेशन शुरू होने का इंतज़ार है। यूनिवर्सिटी एग्जाम को लेकर अभी तक स्थिति साफ नहीं हुई है। सीबीएसई व आरबीएसई बारहवीं के छात्रों की नज़र कॉलेज के शेड्यूल पर है। दूसरी ओर A I C T I revised academic calendar जारी कर चुका है। यूजीसी के आदेश का छात्र इंतजार कर रहे हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने यूजीसी को ये निर्देश दिया था कि जब तक सारे रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हो जाएंगे तब तक आप अपना एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट नहीं कराएंगे। तो इसीलिए स्टूडेंट अभी यूजीसी के आदेश का इंतज़ार कर रहे हैं, क्योंकि प्रॉब्लम ये होता है कि जब तक रिजल्ट नहीं आएगा तब तक बच्चे अपना फॉर्म फिल कैसे करेंगे। तो ये एक बहुत बड़ा मुद्दा है। R B R B S E भी साफ कर चुका है स्थितियाँ। ये R B S E students के लिए है। अगर आप लोग चाहते हैं तो मैं पढ़ के बता दूंगा आपको। R B S E private व इम्प्रूवमेंट देने वाले छात्रों के संबंध में स्थिति साफ कर चुका है। इन छात्रों के एग्जाम होंगे, हालांकि तारीख अभी भी तय नहीं की गई है। अभी तक आर बी एस ई के इस निर्णय को लेकर छात्रों ने न्यायालय का दरवाज़ा नहीं खटखटाया है, तो ये तो अलग बात है। लेकिन जो मेन मुद्दा है वो सीबीएसई के प्राइवेट compartment और patrachar कैटेगरी के स्टूडेंट्स की हैं, जो बारहवीं की परीक्षा के मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट में रिव्यू पिटीशन दायर हो चुकी है, लेकिन अभी तक उसमें जो प्रोसेस स्टार्ट होने वाला है वो नहीं हुआ है और ना ही कोई डेट फिक्स की गई है। अगर मैं बढ़िया से पढ़ूँ इसको तो बारहवीं कक्षा के ये छात्र परीक्षा की जगह रेगुलर स्टूडेंट की तरह ही असेसमेंट के आधार पर परिणाम तैयार करने की मांग कर रहे हैं। और हालांकि सीबीएसई इन छात्रों के एग्जाम 15 अगस्त से 15 सितंबर तक आयोजित करवाना चाहता है, जैसा कि जो अटॉर्नी जनरल है उन्होंने बोला था कि 15 अगस्त से 15 सितंबर तक हम एग्जामिनेशन कराएंगे। तो यहाँ पे बड़ी मुद्दा ये है कि जब आप के पास सीबीएसई के रेगुलर स्टूडेंट जो लगभग 18 से 19 लाख हैं उनका डाटा कलेक्ट कर सकते हैं, तो 1 लाख प्राइवेट compartment patrachar स्टूडेंट की डाटा क्यों नहीं कलेक्ट कर सकते हैं, जबकि आप 19 लाख का डाटा कलेक्ट करने में सक्षम हैं। तो ये बात उनको समझना होगा और उसके लिए आपको भी हमारा साथ देना पड़ेगा। तो जैसे ही कोई अभी अपडेट आएगा मैं तुरंत वीडियो बना के आपको अपडेट अपडेट दे दूंगा। जैसे अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा।